Welcome back to stock market hill. आज हम बात करने वाले इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के बारे में, क्योंकि इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट आ गया। तो चलिए देख लेते हैं रिजल्ट कैसे हैं, प्लस यहाँ से टारगेट क्या होना चाहिए उस पर हम बात करेंगे। तो वीडियो में तक बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले कंपनी का स्टैंड लोन बेसिस पे परफॉर्मेंस। यहाँ पे जो भी डेटा आपको शो होगा वो करोड़ में होगा, जैसा कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो देखते हैं इनकम यहाँ पे कितनी आई है। तो जस्ट हम कंपैरिजन करने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर आप कंपैरिजन देखेंगे तो पिछले क्वार्टर की तुलना में यहाँ पे इनकम कम है, लेकिन पिछले साल की तुलना में इनकम ज्यादा है। तो क्वार्टर क्वार्टर इनकम कम है, लेकिन पिछले साल की तुलना में इनकम ज्यादा है। एक्सपेंस देख लेते हैं। एक्सपेंस यहाँ पे कंपनी ने पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम खर्च किया है, लेकिन पिछले साल के मुकाबले देखेंगे तो ज्यादा खर्च किया है। तो आई होप इतना डिफरेंस आपको यहाँ पे अभी तक समझ में आ गया होगा। अब देख लेते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स और आफ्टर टैक्स कितना हो रहा है। तो यहाँ पे अगर आप अब की बार का प्रॉफिट देखेंगे तो अब की बार प्रॉफिट ना होने के बजाय 244 करोड़ का लॉस हुआ है। लेकिन एक अच्छी बात क्या है कि पिछले क्वार्टर की तुलना में लॉस कम है, लेकिन एक निगेटिव और बात क्या है कि पिछले साल की तुलना में लॉस है। पिछले साल कंपनी को प्रॉफिट था, लेकिन अब की बार लॉस है। तो कह लीजिए कि क्वार्टर क्वार्टर तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स सही है, क्योंकि लॉस पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम है, लेकिन पिछले साल जो प्रॉफिट था उतना प्रॉफिट कंपनी नहीं जनरेट कर पाई, ये थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट है। तो कह सकते हैं ऑल ओवर यहाँ पे निगेटिव हमें पीबीटी देखने को मिल रहा है। साल दर साल भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो काफी ज्यादा निगेटिव आपको समझ में आएगा। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे क्वार्टर क्वार्टर जो है वो सही है, लेकिन पिछले साल की तुलना में देखेंगे तो नेट प्रॉफिट यहाँ पे वीक देखने को मिल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं कंसोलिडेटेड बेसिस पे कंपनी की परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे भी अगर आप कंपेयर करेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर इनकम कम है, लेकिन पिछले साल की तुलना में इनकम ज्यादा है। अब देख लेते हैं एक्सपेंस यहाँ पे। तो एक्सपेंस देखेंगे तो एक्सपेंस यहाँ पे कंपनी का क्वार्टर क्वार्टर कम है, लेकिन पिछले साल की तुलना में ज्यादा खर्च किया है। तो ऑल ओवर आपको यहाँ समझ में आएगा कि कंपनी का इनकम और एक्सपेंस कितना है। अब हम देख लेते हैं फाइनल प्रॉफिट कितना आ रहा है। तो फाइनल प्रॉफिट देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी को लॉस हुआ है, पिछले क्वार्टर और पिछले साल के तुलना में देखेंगे तो लॉस है। पिछले क्वार्टर में भी कंपनी को प्रॉफिट हुआ था, पिछले साल भी कंपनी को काफी प्रॉफिट हुआ था, बट अब की बार 910 करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ है। तो कह सकते हैं कंसोलिडेटेड बेसिस पे साफ नजर आ रहा है कि कंपनी का जो रिजल्ट है वो वीक है। सेलिंग अगले दिन आपको देखने को मिल सकती है। और मैं हमेशा आपसे एक चीज कहता हूँ कि कंपनी में जो भी चीजें चल रही होती वो हर एक चीज जो भी चल रही है वो चार्ट आपको पहले बता देगा। तो यहाँ पे देखिए ये स्टॉक का चार्ट आपके सामने है, लगातार इसमें सेलिंग प्रेशर आ रहा था। और क्यों आ रहा था? क्योंकि कंपनी के जो रिजल्ट थे वो वीक थे, इसी वजह से अभी आपको पहले से यहीं से सेलिंग देखने को मिल गई। यहाँ से अगर स्टॉक ना गिरता तो आप कह सकते थे कि हाँ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर यहाँ से स्टॉक गिरा है तो इसीलिए गिरा क्योंकि रिजल्ट इसके जो थे वो वीक थे। तो अब इसका टारगेट क्या होगा? देखिए सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि कंपनी के जो भी रिजल्ट आए हैं उस वजह से और ज्यादा सेलिंग इसमें नहीं आ सकती। ज्यादा से ज्यादा अगर ये गिरता है तो 66 तक आ सकता है, अकॉर्डिंग टू मी 66 तक स्टॉक आ सकता है, उससे ज्यादा गिरने के चांसेस कम है। हालांकि अगर 66 के नीचे भी स्टॉक जाता है तो 64 तक जा सकता है और इसके नीचे मुझे नहीं लग रहा जाएगा। तो पहला जो गिरावट का लेवल है वो 66 है, दूसरा है 64।
अब एक चीज यहाँ पे समझिए, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि इसमें ज्यादा गिरावट नहीं होगी, इसलिए क्योंकि ऑलरेडी इसमें करेक्शन आ चुका है। यहाँ से स्टॉक लगातार गिर रहा है, तो करीब करीब एक सालों से स्टॉक लगातार गिर रहा है। ऑलमोस्ट यहाँ से देखेंगे तो लगातार इसमें गिरावट देखने को मिल रही है, उसके पहले से यहाँ से गिरावट देखने को मिल रही है। हालांकि मैं आपसे यही चीज कहता हूँ कि प्राइस पे हमेशा फोकस करिए, प्राइस हमेशा हर चीज पहले बताएगा आपको। जैसे रिजल्ट आने वाले होंगे उसके पहले प्राइस बता देगा कि रिजल्ट कैसे हैं। तो प्राइस बिहेवियर समझने की कोशिश करिए, प्राइस एक्शन समझिए। तो यहाँ पे जिन लोगों ने बाय करके रखा उन्हें क्या करना चाहिए, देखिए सिंपली अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया तो डरना किसी बात के किसी बात से नहीं चाहिए आपको, क्योंकि कंपनी जो है आगे चल के अभी पता है आपको हाइड्रोजन प्लांट लगाने वाली है, ग्रीन एनर्जी पे कंपनी काम करने वाली है। तो जरूर कंपनी का जो सेगमेंट है आपको पता है, इनका जो सेगमेंट है वो इंडियन ऑयल यानी कि पेट्रोल डीजल ये सब सेल करते हैं। लेकिन अब ये फोकस किस पे करने वाले हैं, ग्रीन एनर्जी। 2024 तक ये न्यूज आर्टिकल मैंने पढ़ा था कि 2024 तक ये ग्रीन एनर्जी के प्लांट भी लगाने वाले हैं। तो जरूर आपको फोकस में रखना चाहिए इस स्टॉक को, क्योंकि अभी तो सस्ते रेट में मिल रहा है। अभी अगर आगे स्टॉक ये भागता है तो उसको चेस करिएगा मत, क्योंकि लगातार जो स्टॉक में सेलिंग प्रेशर आ रहा है उसके पीछे अभी तो आपको दिख रहा है कि फंडामेंटल वीक है, कंपनी का रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे हैं, लेकिन जब कंपनी का रिजल्ट अच्छे आने लगेंगे तो स्टॉक आपको काफी ऊपर के रेट पे मिलेगा। तो अभी काफी अच्छा मौका है करंट लेवल पे बाय करने का। अगर आप यहाँ पे बाय करते हैं तो अगर स्टॉक 3 से 4 सालों में अगर 400 भी चला जाता है तो काफी अच्छा यहाँ पे आपको रिटर्न मिल जाएगा। हालांकि आपको पता है कि जितने भी यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि जो छोटे स्टॉक है, जैसे सरकारी जो भी कंपनीज होती है वो तेजी से नहीं बढ़ती हैं, बहुत धीरे धीरे एक ही जगह कह लीजिए एक ही जगह कंसोलिडेट करती रहती है, ये चीज मुझे पता है। लेकिन अगर रिजल्ट अच्छे आने लगे, कंपनी का जो बिजनेस है वो अच्छा होने लगा, तो 400 भी बहुत तेजी से स्टॉक जा सकता है। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्टॉक को बाय सेल करने से पहले एनालिसिस जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।